तो चलिए आज हम बताते हैं कि गुलाब से ढेरों फूल हम कैसे ले पाते हैं और कैसे लें। अगर जिनको गुलाब में ज़्यादा ग्रोथ विकास नहीं हो रहा है, फूल नहीं आ रहा है, तो बिल्कुल आप आसानी तरीका से ज़्यादा से ज़्यादा गुलाब से फूल ले सकते हैं। जैसे आपको अभी विंटर आने वाला है, विंटर में तो इसका फूलों का बहार होता है, तो अगर आप अभी से pot में इसे तैयारी करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फूल आ जाएगा, बहुत ज़्यादा ग्रोथ विकास, कलियां, ब्रांचेस बहुत ज़्यादा भर जाएगा। वो कैसे होता है आप वीडियो के अंत तक बने रहे, मैं इससे सारा प्रोसेस बताऊंगी और हम इसमें कौन सा खाद भी डालते हैं उसके बारे में भी बताऊंगी कि इसे हमें कौन सा खाद देनी चाहिए, कैसे इसे केयरिंग करना चाहिए ताकि आपका विंटर में बहुत ज़्यादा फूल आए और बहुत ज़्यादा इसमें आपको ब्रांचेस भी आए। तो ग्रोथ हम कैसे बढ़ाते हैं, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। गुलाब एक एवरग्रीन प्लांट होता है, ये हमेशा आपको फूल देता है, लेकिन आपको विंटर में ज़्यादा अगर समर में ज़्यादा अगर गर्मी पड़ती है, जैसे जून जुलाई में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है, तो थोड़ा सा इसका ग्रोथ रुक जाती है और हल्का छोटा इसका फूल का साइज हो जाता है। तो फ्रेंड ऐसे हम क्या करें ताकि हमें हमेशा फूल देते रहें। तो अभी आने वाला सीजन जैसे आपका नवंबर दिसंबर जनवरी बहुत ज़्यादा इसमें फूलों का बहार आने वाला है, इसलिए आप अपने पौधों को तैयार करें। आप, आप जल्दी सा नर्सरी जाएं और नर्सरी से प्लांट लाएं, नहीं तो अगर आपका पहले से एक प्लांट है तो उसे हम कैसे तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड देखिए, अगर नर्सरी जाएं तो आप बिल्कुल हेल्दी प्लांट चूज करें और चूज करने के बाद उसको ग्रोथ विकास बढ़ाने के बाद आपको फिर क्या करना है कि उसमें बहुत सारा कटिंग करें। जैसे आपको मैं बताती हूँ कि नर्सरी से लाया हुआ पौधा कैसे आपको चूज करना है। तो नर्सरी में जाएं तो उसका सबसे पहले ठीक मजबूत देखें। अगर आप ये चीज़ जान लेंगे कि प्लांट स्वस्थ है, पत्ता लीव्स देखें, चारों तरफ आप देखें कि बिल्कुल स्वस्थ है, इसमें कीड़ा मकोड़ा कुछ भी नहीं है, तो आप प्लांट को आप परचेज करिए और जो कलर लेना है, जो आपको पसंद आए वो चीज़ लीजिए। गुलाब में वैरायटी भी होता है, अगर आप देसी लेते हैं तो और भी अच्छा है, अगर विदेशी लेते हैं तो भी अच्छा है, लेकिन रख रखाव में थोड़ा सा अंतर होता है, कटिंग लगाने में कुछ अंतर होता है। अभी चाहे तो आप कटिंग भी बहुत आसानी से लगा सकते हैं, क्योंकि अभी का कटिंग जो ग्रो होगा तो न्यू न्यू ब्रांचेस कलियां फूल उसमें आपको नवंबर तक बहुत अच्छा तरह से आ जाएगा। फ्रेंड इससे क्या करना है कि आपको मिट्टी जो देनी है बिल्कुल आपको वेल ड्राइन सॉइल देनी है। बिल्कुल वेल ड्राइन सॉइल देने से क्या होता है कि पानी आपको गमला में कभी ठहरनी नहीं चाहिए। अगर प्लांट लगा रहे हैं तो आप जे जिस गमला में लगा रहे हैं उसका ड्रेनिंग सिस्टम बिल्कुल अच्छा रखें, उसमें आपको बहुत अच्छा सर्वाइव करेगा, बहुत अच्छा उसमें ग्रोथ विकास आएगी।
वेल ड्राइन सॉइल का मतलब होता है कि अगर आप लगा रहे हैं तो उसमें रेत मिलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है, ताकि हमें पानी बिल्कुल खड़ा नहीं हो पाए। फ्रेंड, अगर आप इसे केयरिंग करें तो अभी आप इसे बहुत अच्छा तरह से पहले बढ़ने के लिए कटिंग करें। अगर पहले से लगाया हुआ है तो इसे आपको कटिंग करें। कटिंग करने के बाद आप इसमें गुड़ाई करें, बहुत अच्छा तरह से चार इंच गुड़ाई करें। अगर न्यू मिट्टी है आपको तो कोई बात नहीं, नहीं तो पुराना मिट्टी को आप दो दिन सुखा दें। अगर आप दो दिन सुखा देते हैं और उस मिट्टी डालने से पहले रिंग नुमा बनाकर आप पौधा में न्यूट्रिशन डालें। अगर न्यूट्रिशन आप डाल लेते हैं तो न्यूट्रिशन हमें क्या देना है आपको, जैसे मैं बता दूं कि न्यूट्रिशन जैसे अभी तो बहुत ज़्यादा आप वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद दे सकते हैं, क्योंकि गोबर की खाद में बहुत ज़्यादा आपको नाइट्रोजन होता है। अभी इसको नाइट्रोजन की भरपूर ज़रूरत होती है, बढ़ने के लिए नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो फ्रेंड, इस तरह से अगर आप पौधा को चूज करने के बाद इस तरह से देंगे और उसमें थोड़ा सा आप सरसों खली का एक चम्मच आप क्रश किया हुआ डाल दें, दो दाना डीएपी डाल दें। इतना डालकर मिट्टी को आप ढक दें और ढकने के बाद आप बिल्कुल सिर्फ पानी देते जाए एक माह तक। आप देखिएगा आंख बंद करके कितना ज़्यादा इसमें ग्रोथ आया है। प्रूनिंग करने के बाद इस काम को करें तो अभी एक काम अगर गुलाब में कर लेते हैं तो बाजार लग जाएगा गुलाब का। जैसे यहाँ पर देख रहे हैं बाजार लगा है, बिल्कुल इसी तरह से हो जाएगा। तो फ्रेंड अभी जल्दी करें, आप लोग इस चीज़ को जल्दी सा इग्नोर नहीं करें। अगर पौधा लगाए हैं तो आप इस चीज़ को ज़रूर करें। अगर आप जैसे देखिए मैं यहाँ कामनी का प्लांट दिखा रही हूँ, कामनी हो, गुलाब हो, अपराजिता हो, तो अभी इस सब अपराजिता जैसे बहुत ज़्यादा विंटर पड़ेगा तब आपको थोड़ा सा रोक देती है, लेकिन अभी इसको फूल लगाने का मकसद है कि बहुत ज़्यादा ग्रोथ विकास आएगी। इतना जैसे गुलाब हुआ कि आपका एवरग्रीन प्लांट हुआ, कभी भी ये फूल नहीं रोकती है, बस हल्का सा छोटा साइज हो जाता है गर्मी में, लेकिन नहीं रोकती है। गुड़हल हुआ तो आपको बहुत ज़्यादा ये एवरग्रीन प्लांट है, हमेशा फूल देती है। विंटर थोड़ा सा आपको जैसे ही थोड़ा सा विंटर होता है तो छोटा हो जाता है। तो आपको इस तरह से प्लांट को चूज करना है जो हमेशा एवरग्रीन रहे और मेरे आंगन में बहुत अच्छा तरह से एक खिलता मुस्कुराता हंसता हुआ रहे। तो फ्रेंड यहाँ पर कोकोपीट मैं ले रही हूँ, मैं प्लांट ली हूँ और लेने के बाद कोकोपीट लेकर इसको मैं घर पर लगाऊंगी और कुछ प्लांट यहाँ भी लगा रही हूँ। तो यहाँ पर जैसे मैं आप लोग का शेयरिंग की हूँ, जैसे देखिए अब मैं चूज जो पौधा की हूँ, आपका दो गुलाब है और आपका दो अपराजिता है, एक वाइट है, ये आपका नीला है, दो गुड़हल है, एक रेड है, एक ऑरेंज है, आपका कुछ कामनी का प्लांट है। तो ये सब प्लांट आपको मैं ली हूँ और कुछ कोकोपीट फुलाई हूँ। जैसे देखिए कि कोकोपीट फुलाकर मैं पौधा को लगाने वाली हूँ। तो फ्रेंड इस तरह से आप अगर गुलाब को केयरिंग करते हैं और अभी ये चीज़ कर लेते हैं तो आपका आगे चलकर बहुत ज़्यादा फूल प्राप्त हो जाएगा। अगर जो भी गमला में भी आप लगाते हैं तो गमला में आप ड्रेनिंग सिस्टम बहुत अच्छा तरह से करें ताकि आपको पानी खड़ा ना हो, आप पानी आपको आसानी से निकल जाए। तो एक काम कर लेते हैं गुलाब में, या आपका प्लांट जो भी अभी समर विंटर का लगा रहे हैं, इस तरह से ढिकरी दीजिए तो आपको बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी और बहुत ज़्यादा ग्रोथ विकास भी आ जाएगा। तो फ्रेंड, अगर ये शेयरिंग आप लोग को पसंद आती है तो आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक कर लाइक करें और छोटा सा एक प्यारा सा कमेंट कर दे। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड, टेक केयर, बाय।